Assalamualaikum everyone, this is Sana, welcome back to my channel आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही मोटिवेशनल होने वाली है क्यूंकि मैं आपके साथ किचन क्लेनिंग टिप्स शेयर करूंगी और जो भी किचन गैजट्स होते हैं उनको किस तरह से अच्छे से साफ किया जा सकता है without any side effect क्यूंकि हमारे किचन में कई सारी चीज़ें ऐसी होती है like machines होती है जिनको हमें बहुत ही carefully clean करना चाहिए like juicer की machines होती है blender और इसके लावा sandwich crafter होते है इनको किस तरह से अच्छे से clean किया जाए कि कोई भी उनमे side effect ना आए और किसी किसम की machine में कोई efficiency में कमी ना आए इस तरह की बहुत ही useful सी और functional सी tips आपके साथ share करूंगी इसके इलावा आप kitchen में किस तरह आपने time को और पैसों को save कर सकते हैं कौन से gadgets kitchen के लिए बहुत जरूरी हो सकते हैं और बहुत ही low cost वाले हो सकते हैं तो undoubtedly ये वीडियो आपके लिए बहुत useful और functional साबित होने वाली है kitchen cleaning के हवाले से अच्छा आज ना मेरी तबिये थोड़ी सी खराब थी मुझे दो दिन से बुखार है और खांसी नजला बस इन चीजों का onset है आज कल क्योंके मौसम weather change हो रहा है और इन चीजों ने सबको ही अपनी लपेट में लिया वा है like flu और throat infection ये सारे आज कल बड़े common हो रहे हैं due to weather change इसलिए आज के vlog में मेरी आवाज आपको थोड़ी सी different लग रही होगी especially आज के vlog में because I am suffering from all these conditions like flu, cough and fever और मुझे ना actually ये vlog कल upload करना था यानि yesterday और मेरी तबियत खराब थी और आवाज उसका काफी change थी इसलिए मैं नहीं कर पाई लेकिन आज मैंने सोचा कि आज भी मेरी आवाज में कोई खातिरखा changing नहीं आई मतलब आवाज अभी भी still मेरी खराब ही है तो मैंने ये सोचा कि आज व्लॉग अपलोड कर ही देना चाहिए क्योंकि आवाज तो मेरी और एक दो दिन शायद ऐसी रहे तो मैं कब तक अपना ये काम लेकर पेंडिंग रहूंगी तो ब्लेंडर को और दूसरी मशीन को साफ करने से पहले काउंटर का साफ होना बहुत जरूरी है ये क्लियर होगा तभी कोई काम यहां पर अच्छे से हो पाएगा तो यहां पर मैं सबजियां लेकर आई वी थी इनको मैंने जगा पे रखने के लिए काउंटर पे रखा ग्रीन चिली काफी जादा थी तो इसकी डंडिया मैंने निकाल दी थी क्योंकि ये मॉस्चेर अब्सॉब करती है और इस तरह जल्दी खराब होने का डर होता है तो इनको मैं ऐसे एक बॉक्स के अंदर ये डिस्पोजिबल बॉक्से आते हैं जो भी हमने कुछ और कभी किया हो या किसी बाहर के खाने के साथ आते हैं तो इनको मैं अच्छे से साफ करके सेव कर लेती हूँ क्योंकि काफी ये यूसफुल हो सकते हैं तो इनके अंदर मैं मिर्चे इस तरह से रख देती हूँ और इस तरह एक हफ़ते तक मिर्चे आपकी फ्रेश रहती है अच्छा यहां परना मैंने सारी वेजटेबल्स अपनी वाश करके फ्रिज में रख दी थी और उसके बाद मैंने अपनी क्लीनिंग स्टार्ट की थी जो भी मैंने मशीन साफ करनी थी फर्स तो फॉल मैंने ये ब्लेंडर की मशीन को साफ करना था ये बहुत ही गंदी हुई थी इसको साफ करने का मुझे जो सबसे बैटर तरीका लगता है वो ये है कि इससे फर्स फॉल आफ प्लग आफ करें और उसके बाद आपने एक स्पांच लेना इस पे हलका सा सोप लगाना है और जेंटली स्क्रब करने से इसके जो धबे हैं या स्पॉर्ट्स हैं वो बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं लेकिन लाइट स्ट्रोक्स ही रखने हैं आपने क्योंके डेलीकेट है मशीन और इसको मैं काफी टाइम के बाद साफ कर रही हूँ वैसे तो रेगिलर मैं इसको बस गीले कपड़े से साफ करती हूँ लेकिन उसे ये स्पॉर्ट्स बिल्कुल भी खतम नहीं होते हैं इनके जो स्लिट्स हैं इनके अंदर भी बलैक बलैक स्पॉर्ट्स और इस तरह से डर्ट कुसी वी है और ये जो slits हैं इसके अंदर तो मैंने जो common pin होती है या फिर बॉबी पिन जिसे कहते हैं उसके जरीए मैंने इसको साफ किया था अभी आगे जाके वो clip आपको नजर आएगा और इसकी machines को भी आपने बिल्कुल जादा wet बिल्कुल भी नहीं होने देना बस light सा रखना है और इस तरह देखें इस spin की मदद से मैंने इसको जो अंदरूनी इसके पार्ट थे उनको बहुत ही light strokes के साथ मैंने साफ किया है क्योंकि अभी मौसम ऐसा गुजरा है humidity वाला तो ये चीज़ें जब गीली होती हैं तो गीली रहती हैं और काफी time तक गीली रहती हैं जिसकी वज़े से इनमें fungus टाइप की कोई चीज लग रही थी मुझे इस वज़े से मैंने इसकी अच्छे से cleaning की है और at the end आपने इसकी तार को भी गीले कपड़े से अच्छे से साफ कर लेना है और ये देखें कितनी अच्छे से ये साफ हो गई है और ये बिलकुल safe method है बिलकुल आपकी मशीन को किसी किसम का नुकसान नहीं होगा कोई भी हाम नहीं होगा बस इस तरह से आपने gently इसे साफ करना है और end पे आपने गीला कपड़ा इसके उपर फेर देना है end पे मैंने इस मशीन के जग को और इसकी जो dry mill होती है उसको भी मैंने साफ कर लिया था specially इसके जो नीचे वाला मशीन होती है इसको भी आपने इसी तरह carefully dry करके और इसे साफ करना है ये बहुत ही simple और safe method है for cleaning your machines, machine को साफ करने के बाद इसे dry होने के लिए छोड़ दें थोड़ी देर के लिए और उससे पहले इसमें कुछ भी आपने blend नहीं करना, मैंने यहां पर काफी देर के लिए machine को dry होने के लिए छोड़ दिया था और उसके बाद मेरे पास ये green चिली काफी जादा आई वी थी और मुझे डर था कि ये पड़े पड़े खराब हो जाएंगी और ये दूसरे वाले box के चिलीज हैं जो अभी मैंने रखी थी वो new हैं और ये मेरी पास काफी पुरानी पड़ी वी हैं, I mean इनको रखे वे 6-7 दिन हो चुके हैं तो मैंने सोचे इनको blend करके freezer में रख देती ह और इसकी machine को कोई भी effect नहीं हुआ, बस आपने इसको कोशिश करनी है कि गीला बिल्कुल नहीं रखना और जो कपड़ा है वो भी आपने बहुत जादा wet यूज नहीं करना और जो sponge है, soapy sponge उसको भी आपने जादा wet इस पे यूज नहीं करना, बस इन simple से tips को follow करके आप अप सेंड्विच मेकर को भी clean करना है, again आपने sponge को हलका सा wet करना है, उसके उपर हलका सा liquid soap लगाना है, और इसको थोड़ा सा foamy करके आपने इसके उपर scrub करना है, light strokes के साथ और अंदर भी आप इसे कर सकते हैं, but be careful कि आपने इसको जादा wet नहीं होने देना, और आपने machine को plug off किय अच्छा, at the end आपने कपड़े को गीला करना है, light सा ही गीला करना है, उसके अच्छा से निचोड लेना है, और उसके बाद आपने इसे lighter strokes के साथ इसके उपर आपने फेर देना है, और आपकी machines बिलकुल साफ सुतरी हो जाएंगी, अच्छा जी, यहां पर मैं आपको दिख लगा था किचन के लिए, और यह बहुत ही reasonable price में मिल जाता है, किसी भी store से, किसी भी rockery की shop से आपको मिल सकता है यह, और मैंने यह I think 400 का लिया था, तो सारे जितने भी shoppers या polythine bags होते हैं, या कपड़े के bags होते हैं, उनको एक bag के अंदर डालने से बेतर है, कि आप इस तरह से यह ले ले लें, और इसके उपर कील लगे वे हैं, कील के लिए इनके slots लगे वे हैं, इसको आप दिवार के साथ अटाच कर सकते हैं, और यह बहुत firmly attached हो जाता है, और आप असानी से इससे shopper या फिर polythine bag अराम से pull कर सकते हैं, और इनने easily use कर सकते हैं, और इस वाले gadget से kitchen भी काफी decluttered रहता है, और orderly arrange लगता है, क्योंकि यह shoppers यह polythine bags बस इदर उदर पड़े रहते हैं, kitchen में जिसकी वज़े से kitchen cluttered रहता है, और kitchen का look बड़ा गंदा सा create हो रहा होता है, और rush सा लग रहा होता है kitchen में, तो इसको use करना बड़ा useful हो सकता है, अच्छा जी इसके यह वाले jars हैं, यह काफी common होते हैं, पाकिस्तानी घरों में especially, इसके अंदर jam वगरा होता है, तो इसको आप इस तरह से utilize कर सकते हैं, कि इसमें आप यह जो spatula होते हैं, डेली बेसिस पे यूज़ करने वाले, इनको आप इसके अंदर रख सकते हैं as a spatula holder, तो यह एक बड़ा अ इसको इसका holder बना लिया जाए, तो इसको मैंने chopstick holder बना लिया, इस तरह से बच्चों की chopstick इसमें असानी से रखी जा सकती हैं, तो जनाब इन चोटी चोटी low cost या no cost tricks के साथ आपका kitchen बड़ा well organized और साफ सुतरा सा लगता है, तो किसी भी इस तरह की चीज़ को discard करने से पहल और सब काम करने के बाद यहां पर कुछ दो तीन पुराने जार्स थे जिनको वाश करने के बाद मैंने सिंग का एरिया वाश किया है, अगर मेरी आज की वीडियो से आपको किसी किसम की motivation मिली हो, तो वीडियो को like कीज़ेगा, मिलती हूं next वीडियो में अपना ख्याल रखि इएरी को की में अपना रषणा हूंवा है दो यहाई इएए यहां नढ करन जे लिए